आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ अध्याय दो के बारे में। तो अध्याय दो में है वन्य एवं वन्य जीवन संसाधन दिया हुआ है। तो इसमें जो कुल जो है प्रश्न जो है वो टोटल तीन प्रश्न आएँगे, जिसमें से दो प्रश्न रहेगा एक एक नंबर का और एक प्रश्न रहेगा दो नंबर का। तो आपको इस अध्याय में ज़्यादा बड़ा प्रश्न पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आपको छोटा छोटा प्रश्न ही पढ़ना है, ठीक है। तो जो प्रश्न बैंक में क्वेश्चन दिए हुए, जो 2021-22 का जो प्रश्न बैंक है वो आया है, उसमें जितने भी प्रश्न है उसका मैं आपको आंसर दे देता हूँ। तो चलो शुरू करते हैं सही विकल्प चुनिए से पहले। तो पहला प्रश्न है, प्राकृतिक सीमा से अलग विशेष क्षेत्रों में पाई जाने वाली जातियाँ कहलाती है। तो कौन सी जाति कहलाती है? यहाँ जो चार ऑप्शन है, देखो संकटग्रस्त है, सुलभ है, सुभेद है और स्थानिक है। तो यहाँ पे आपको लेना है स्थानिक लेना है, ठीक है। आगे देखो, सरिस्का बाँध रिजर्व परियोजना स्थित है, कहाँ स्थित है? तो सीधी बात है कि जो सरिस्का बाँध बाघ रिजर्व परियोजना जो है वो है राजस्थान में स्थित है, ठीक है। तो आपको इसको राजस्थान लेना है। इसके बाद नेक्स्ट देखो, निम्नलिखित में से किस राज्य में संयुक्त वन प्रबंध का पहला प्रस्ताव पास किया गया था? तो उड़ीसा राज्य लेना इसका आंसर। इसके बाद है चौथा है, पूर्वोत्तर और मध्य भारत में वनों की कटाई का प्रमुख कारण है। तो क्या है प्रमुख कारण? तो स्थानांतरित खेती के लिए, ठीक है। स्थानांतरित खेती, स्थानांतरित खेती का मतलब क्या है? एक स्थान से दूसरे स्थान जाके खेती करना को ही स्थानांतरित खेती कहते हैं, ठीक है। चलो आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से स्थायी वनों का सर्वाधिक क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? तो सबसे ज़्यादा जो है वन क्षेत्र जो राज्य है वो अपना मध्य प्रदेश ही है, ठीक है। तो यहाँ पे मध्य प्रदेश लेना है। रिक्त स्थानों की पूर्ति कर लिखे, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं देखते हैं रिक्त स्थानों की पूर्ति। पहला है हिमालय यव एक खालिस्तान पौधा है, तो यहाँ पे आएगा औषधि आएगा, ठीक है। इसके बाद दूसरा देखो, भारत में सघन वन क्षेत्र खालिस्तान प्रतिशत प्रतिशत है, तो बारह दशमलव दो प्रतिशत है। तीसरा है छोटा नागपुर क्षेत्र में मुंडा और संथाल जनजाति खालिस्तान और कदम के पेड़ों की पूजा करते हैं, तो कौन सी जनजाति है? महुआ जनजाति, ठीक है। तो यहाँ पे महुआ लेना है। इसके बाद है नेक्स्ट है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान खालिस्तान राज्य में स्थित है, तो यह है मध्य प्रदेश में ही स्थित है। इसके बाद है पश्चिम बंगाल में खालिस्तान टाइगर रिजर्व डोलोमाइट के खनन के कारण गंभीर खतरे में है, तो कौन किस कारण? बक्सा, ठीक है, यहाँ पे लेना है बक्सा के कारण, ठीक है। तो पूरा पढ़ लेता हूँ मैं। पश्चिम बंगाल में बक्सा टाइगर रिजर्व डोलोमाइट के खनन के कारण गंभीर खत, गंभीर खतरे में है। चलो अब इसके बाद देख लेते हैं सही जोड़ी मिलाओ देख लेते हैं। सही जोड़ी मिलाओ में देखो पहला काला हिरन, काला हिरन जो है वो संकटग्रस्त जीव है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको लेना है संकटग्रस्त लेना है, तो ग को लेना है। एशियाई हाथी, तो एशियाई हाथी जो है वो सुभेग लेना है, ठीक है। इसके बाद देखो अंडमान जंगली सुअर, इसको आपको लेना है स्थानिक लेना है। हिमालयन भूरा भालू जो है उसमें आपको दुर्लभ लेना है। गुलाबी सिर वाला बतख, इसमें आपको लेना है लुप्त लेना है। इसके बाद देख लेते हैं सत्य असत्य देख लेते हैं। तो सत्य असत्य में देखो पहला प्रश्न है, वनों पर दूसरे सभी जीव निर्भर करते हैं, ये सत्य है कि असत्य? ये सत्य है। भारतीय वन्य जीव अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में लागू किया गया था, ये सत्य है क्या सत्य है? सत्य है। पेरियार बांध रिजर्व परियोजना केरल राज्य में है, ये सत्य है क्या सत्य है? ये आ, सत्य है। सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड में स्थित है, ये सत्य है क्या सत्य? ये असत्य है। आरक्षित वनों को सर्वाधिक मूल्यवान माना जाता है, ये सत्य है क्या सत्य है? ये सत्य है।
इसके बाद एक वाक्य, एक एक वाक्य में उत्तर देना है, ठीक है, एक शब्द एक वाक्य में। तो देखते हैं, भूमि पर रहने वाले सबसे तेज स्तनधारी प्राणी कौन सा है? तो सबको पता होना चाहिए, तेंदुआ है, ठीक है। भारत का आ, भारत का कितने प्रतिशत राष्ट्रीय जल क्षेत्र प्रदूषित है? तो सत्तर प्रतिशत यहाँ पे लेना है। स्लेश और बर्न किस किससे संबंधित है? तो स्थानांतरित कृषि से। विकासशील देशों में पर्यावरण विनाश का मुख्य दोषी किसे माना गया है? तो यहाँ पे औद्योगिकीकरण को लेना है। टिहरी में किसानों द्वारा किया गया आंदोलन का नाम लिखिए, तो चिपको आंदोलन उन्होंने किया था। इसके बाद देखो, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लगभग तीस शब्दों में लिखिए। तो पहला है, जैव विविधता किसे कहते हैं? तो देखो जैव विविधता का यहाँ पे मैं बता दूँ, ठीक है, जैव विविधता यहाँ पे प्रश्न कैसे आएंगे, तो जैव विविधता किसे कहते हैं, यहाँ पे इस तरह से प्रश्न रहेगा, लेकिन इसको कई नामों से पूछा जाता है, जैसे कि जैव विविधता क्या है, जैव विविधता क्या कहलाता है, ऐसे पूछ देता है, तो आपको आंसर वही लिखना है। तो जैव विविधता किसे कहते हैं, तो मैं अपने शब्दों में आपको दे देता हूँ, जीवों में जो विविधता पाई जाती है उसी को हम जैव विविधता कहते हैं। समझ में आया? छोटा सा इसका आंसर है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। यहाँ पे जो लिखा है, यहाँ पे जो आंसर दिया है ये तो थोड़ा बड़ा है, ठीक है, आप इसको भी, इसको भी पढ़ लेना, ठीक है। लेकिन अगर आपको याद नहीं है तो आप क्या लिखना, जीवों में जो विविधता पाई जाती है उसी को हम जैव विविधता कहते हैं। ये छोटा सा शब्द है, आपको ये याद हो जाएगा। आगे देखते हैं, दूसरा प्रश्न है, संकटग्रस्त जातियों से क्या अभिप्राय है? तो यहाँ पे देखो इसका आंसर मैंने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है, आप लोग देख लेना। अब ये जो आंसर में क्या कह रहा है इसको भी मैं आपको याद करा देता हूँ। संकटग्रस्त जाति वे जातियाँ होती है जो भविष्य में नष्ट होने के कगार पर है, उसे हम संकटग्रस्त जाति कहते हैं। अगर उसे भविष्य में उसका देखरेख नहीं किया जाए तो वो जाति लुप्त हो जाएगी, इसे क्यों हम कहते हैं संकटग्रस्त जाति। फिलहाल ये जीवों पे संबंधित है, लेकिन यहाँ पे जाति शब्द दे दिया है तो भी वही चीज़ है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। इसके बाद है प्रोजेक्ट टाइगर योजना क्या है। तो प्रोजेक्ट टाइगर योजना क्या है, तो प्रोजेक्ट टाइगर योजना को जानने के लिए पूरा हमें सन डेट सब चीज़ को जानना होगा। तो देखो इसका आंसर देख लेते हैं। प्रोजेक्ट टाइगर योजना क्या है, तो प्रोजेक्ट टाइगर जो योजना है इसकी जो शुभारंभ है वो सात अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर को हुई थी। इसके अंतर्गत जो नौ बाघ अभ्यारण्य बनाए गए थे, यह केंद्र सरकार द्वारा प्रायोजित परियोजना है। अखिल भारतीय बाघ रिपोर्ट 2018 के अनुसार भारत में बाघों की संख्या दो हज़ार नौ सौ चौंसठ है, ठीक है। यही है प्रोजेक्ट क्या है, प्रोजेक्ट टाइगर योजना है, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, अवर्गीकृत वन किसे कहते हैं। तो इसका आंसर आपको क्या लिखना है, देखो यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको लिखना है शब्द का अर्थ वन के रूप में अब अभिलिखित एक क्षेत्र परंतु जिसे आरक्षित या संरक्षित वन श्रेणी में सम्मिलित नहीं किया गया, समझ, आरक्षित और संरक्षित दोनों श्रेणी में सम्मिलित नहीं किया गया है। इस प्रकार वनों का स्वामित्व स्थिति एक दूसरे के राज्य में भिन्न भिन्न होती है। तो ये इसका आंसर लेना है अवर्गीकृत वन को, ठीक है। आगे देखो, और अगर इसको ध्यान से समझो अवर्गीकृत वन को, तो इसका आंसर थोड़ा अलग होगा, ठीक है, लेकिन ये भी आंसर सही है। चलो आगे देखते हैं, वनों की कटाई के कोई दो परोक्ष परिणाम लिखे। तो देख लेते हैं क्या क्या हो सकता है दो परिणाम। तो देखो वनों के, वनों के काटने से मृदा अपरदन में वृद्धि होती है, बाढ़ का खतरा बढ़ता है, वनों से प्राप्त होने वाले उत्पादकों में कमी आ जाती है। तो ये सब, ये सब चीज़ होता है। तो हमें सिर्फ दो देखना है, यहाँ पे और भी दिया हुआ है, आप देख लेना, ठीक है। चलो आगे देखते हैं, एकल वृक्ष जातियों के बड़े पैमाने पर रोपण करने का क्या खतरा सामने आया। तो इसका आंसर क्या है, तो इसका आंसर, इसका आंसर स्पष्ट तो नहीं मिल रहा है, लेकिन मैं आपको बता दूं एकल वृक्ष मतलब होता है नीलगिरी के पौधे। नीलगिरी, नीलगिरी के जो पौधे हैं इससे औषधि प्राप्त किया जाता है, कई प्रकार की दवाएं बनती है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण पौधा है और इस पौधे को वैज्ञानिक रोपने की कोशिश कर रहे थे, ठीक है, मतलब रोपना चाहते थे, लेकिन कुछ प्रॉब्लम आ गई यहाँ पे, तो वही प्रॉब्लम के इसमें पूछा गया, तो इसका आंसर स्पष्ट नहीं मिला है, इसलिए मैं इसका आंसर रोक रहा हूँ, ठीक है। आगे देखते हैं, सातवां प्रश्न देखते हैं, आई यू सी एन का अर्थ क्या है। तो आई यू सी एन का अर्थ होगा international union of conservation of natural होगा, ठीक है। आगे देखते हैं, भारत में जैव विविधता को कम करने वाले दो कारण लिखिए। तो देख लेते हैं दो कारण क्या-क्या हो सकते हैं। तो देखो जैव विविधता को नष्ट करने वाले निम्न कारण लिखना है हमें। तो दो कारण देख ले, जनसंख्या हो गया, अधिक जनसंख्या, दूसरा है वनों का कटाव हो गया, और आगे लिखना चाहते हो इसके अलावा तो और देख सकते हो वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, मृदा प्रदूषण है और ग्लोबल वार्मिंग है। तो ये सब के सब क्या है, इसके आ, कारण है, ठीक है। तो जैव विविधता को कम करने के कारण है। तो ये रहा इसका आंसर। तो जितने भी अध्याय दो में प्रश्न थे वो सारे प्रश्नों का आंसर मैंने आपको प्रोवाइड करा दिया। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट अध्याय को देखेंगे।